Hey guys, welcome और welcome back to my channel styling with RJ. So आज मैं आपके साथ share करने जा रही हूँ कि अगर कोई नई दुल्हन है, उसको तैयार होना है शादी के बाद, तो वो कैसे तैयार हो, उसका सारा प्रोसेस, क्योंकि सारे ही लोग को makeup नहीं आता है। सो ये वीडियो उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी जो न्यूली मैरिड हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं स्किन केयर से। तो मैंने यहाँ पे एलोवेरा जेल से मसाज किया है फेस को, ताकि फेस थोड़ा हाइड्रेट हो जाए, थोड़ा फ्रेशन अप हो जाए। देन मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ विटामिन सी बायोटेक का, और विटामिन सी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सो विटामिन सी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। एंड मेक श्योर कि आप वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को like ज़रूर कर दीजिएगा एंड अपने comment भी ड्रॉप कर दीजिएगा। सो मैं यहाँ पे मसाज कर रही हूँ विटामिन सी को स्किन में, ये ईजिली एब्जॉर्ब हो जाता है स्किन में। अब मैं यूज़ करूँगी केमिस्ट एट प्ले का pore minimising serum. Just like primer ये आपके पोर्स को ब्लॉक करता है, makeup के लिए ही यूज़ किया जाता है एंड काफ़ी हाइड्रेटिंग है। जस्ट लाइक प्राइमर ही ये वर्क करता है। सो मैं यहाँ पे केमिस्ट एट प्ले का ब्लू वाला सीरम यूज़ कर रही हूँ। एंड आपको अपनी स्किन पे बैक टू बैक सब कुछ अप्लाई नहीं करना है, आपको थोड़ा थोड़ा टाइम दे करके अप्लाई करना है। देन मैं यहाँ पे डॉक्टर राशेल की सनस्क्रीन यूज़ कर रही हूँ और ये काफ़ी प्रोटेक्शन देती है। सो सनस्क्रीन करने के बाद भी आपका makeup काफ़ी अच्छा रहता है। एंड अगर आपको बाहर जाना है तो सनस्क्रीन अप्लाई करके ही makeup करिए। मैं अपनी Instagram का यूज़र नेम स्क्रीन पे दे दे रही हूँ, तो मेक श्योर कि आप मुझे Instagram पे भी ज़रूर फॉलो करें, वहाँ भी मैं काफ़ी हेल्पफुल चीज़ें share करती रहती हूँ। सो सनस्क्रीन अप्लाई हो गई है, मैंने उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब स्टार्ट करते हैं हम अपना makeup. सो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम कंसीलर से। तो मेरा ये स्टिक वॉकी का कंसीलर है, कंसीलर बहुत अच्छा है, कवरेज भी बहुत अच्छी है। तो मेरा शेड है सैंड डेट टू, तो जो मेरे शेड के लोग हैं वो ये शेड लगा सकते हैं। और ये स्टिक वॉकी का मिनी कंसीलर है। सो जहाँ जहाँ मेरी पिगमेंटेशन है या मुझे डार्क सर्कल्स दिख रहे हैं या फिर जो भी मेरे डार्क एरियाज़ हैं उसको मैं हाइड कर रही हूँ यूजिंग कंसीलर। सो कंसीलर आप डेफिनेटली ये ले सकते हो, आपको purplle पे मिल जाएगा एंड मैं प्रोडक्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर्स में अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। एंड हाँ, आपको बहुत रगड़ रगड़ के या बहुत खींच के आपको ब्लेंड नहीं करना है, आपको डैप डैप करना है जहाँ पे भी आपने कंसीलर यूज़ किया है। और बहुत ईजी हैंड से आपको ब्लेंड करना है, बहुत रफली नहीं करना है वरना स्क्रैचेस एंड क्रीजेस आ जाएंगे। अब मैं अपनी आईज़ के ऊपर एंड थोड़ा सा नोज़ हाईलाइटिंग के लिए मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ फिर से। और फिर मैं उसको जो वेट ब्यूटी ब्लेंडर था उसी से मैं ब्लेंड कर ले रही हूँ। ब्लेंडिंग सबसे अच्छे से करनी है ताकि आपका makeup लास्ट में बहुत फ्रीज फ्रीज सा ना लगे।
अब जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर यूज़ किया था, वहाँ मैं बनाना पाउडर से बेक कर ले रही हूँ। बनाना पाउडर से बेक करने से आपकी स्किन थोड़ी ब्राइटन हो जाती है एंड थोड़ा मैट लुक देता है। तो मैं यहाँ पे बनाना पाउडर अपने अंडर आई पे यूज़ कर रही हूँ एक पतले ब्रश से, क्योंकि उसी से अच्छे से मतलब पैकिंग हो पाती है। अगर आपके पास कोई ब्रश अंडर आई के लिए नहीं है तो आप ब्यूटी ब्लेंडर से भी यूज़ कर सकते हो। आ, कोई ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर हो तो आप उसकी हेल्प से बेकिंग कर सकते हो। और अब एक बड़े फ़ैन ब्रश की हेल्प से जो भी एक्सेस लगा है मेरे फेस पे मैं उसको रिमूव कर ले रही हूँ, क्योंकि इससे इजी हो जाता है, आपके फेस पूरा कवर हो जाता है एंड सारे एक्सेस अच्छे से रिमूव हो जाते हैं। सो, मैं यहाँ पे फेस का सारा एक्सेस यहाँ पे हटा दे रही हूँ। अगर आप ये वाला स्टेप स्किप करना चाहो तो आप कर सकते हो। आप नॉर्मली कॉम्पैक्ट का भी यूज़ कर सकते हो। मेबेलिन के कॉम्पैक्ट, लैक्मे के कॉम्पैक्ट, ये सारे अच्छे कॉम्पैक्ट है तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। अब मैं यूज़ कर रही हूँ स्टे क्वर्की का फाउंडेशन। इसका शेड है इनोसेंट आइवरी फोर और ये फेयर लोगों के लिए शेड है। देन मैं इसमें ऐड कर रही हूँ इल्यूमिनेटर स्विस ब्यूटी का गोल्डन। इससे आपका फाउंडेशन थोड़ा ग्लो करेगा, जिसकी वजह से आपका फेस भी लास्ट में बहुत ग्लोई रहेगा। सो, मैं इसमें इल्यूमिनेटर ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास स्विस ब्यूटी का नहीं है तो आप कोई और ब्रांड भी यूज़ कर सकते हो। देन मैं ब्रश की हेल्प से उसको अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ फेस पे और ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं अच्छे से फिनिश दे रही हूँ अपने makeup को, ताकि चीज़ें अच्छे से मिक्स आउट हो सकें, कुछ भी बहुत ऑड ना लगे फेस पे। तो अब मैं पाउडर ब्रश की हेल्प से अच्छे से जहाँ जहाँ फाउंडेशन लगाया था वहाँ वहाँ बेकिंग करूँगी। सो मैं यहाँ पे कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ ताकि मैं थोड़ा लाइट बेकिंग चाहती हूँ, क्योंकि मेनली जो क्रीजेज होती हैं वो कंसीलर की जगह पे पड़ती हैं। एंड uh, मैंने फाउंडेशन को अच्छे से पैक कर लिया है। मेबेलिन का कॉम्पैक्ट यूज़ किया है मैंने। और जो ब्रश है ये फिक्स प्लस का ब्रश है, काफ़ी सॉफ्ट ब्रश है। अब मैं करूँगी अपने makeup को फिक्स। तो यहाँ पे मैं एन वाई बे का ड्यूई फिनिश का makeup फिक्सर यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी अच्छा makeup फिक्सर है, बहुत अच्छा ग्लो छोड़ता है फेस पे एंड makeup को भी अच्छे से फिक्स करता है। अब मैं यहाँ पे आई शेडो यूज़ कर रही हूँ। सो मैं यहाँ पे मरून शेड का आई शेडो पिक कर रही हूँ। एंड हाँ, कोई अगर आई makeup में बहुत फॉल आउट करता है, उसके कलर्स बहुत गिरते हैं फेस पे, तो वो पहले आई makeup करे या फिर करते टाइम कुछ कॉटन का यूज़ कर ले फेस पे, ताकि आपका फेस ख़राब ना हो। बट मेरा कलर फॉल आउट नहीं होता है, सो मैं यहाँ पे ईजिली ब्लेंड कर ले रही हूँ दोनों आइज़ पे। सो, अब दोनों आइज़ पे आई शेडो कंप्लीट है ये वाला शेड। तो आप देख सकते हो कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है और साड़ी भी जो है मेरी इसी टच की है। सो, मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देती हूँ। अब मैं उसी पैलेट में से एक ब्रॉन्ज शेड है उसको मैं पिक कर रही हूँ और उसको मैं अपनी आईलिड्स पे अप्लाई कर रही हूँ। सो, ताकि मेरा आई शेडो जो है वो थोड़ा दो कलर्स में आए और साड़ी की भी टच का है, सो अच्छा लगेगा। सो ये थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन शेड का है। अब मैं आईब्रो फिल कर रही हूँ। एंड हाँ, कोई अगर इतने सारे कलर्स आई शेडो में नहीं लगाना चाहता है तो वो कोई न्यूट्रल शेड या फिर कोई ब्राउन शेड पे भी जा सकता है और उसको ईजिली लगा सकता है। उससे आपका लुक काफ़ी न्यूट्रल लगेगा। बट अगर कोई लगाना चाहता है तो वो ऐसे शेड्स जो है वो पिक कर सकता है। अब मैं यहाँ पे लाइनर अप्लाई कर रही हूँ।
तो ये है लाइनर के बाद का लुक। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ मस्कारा। सो मैंने यहाँ पे फेसेस कनाडा का लेंदिंग मस्कारा यूज़ किया है। एंड कोई अगर लैशेज़ अप्लाई करना चाहता है तो वो लैशेज़ भी अप्लाई कर सकता है, बस बहुत हैवी लैशेज़ ना हो, थोड़ी नेचुरल लगे। अब मैं यूज़ करूँगी ब्लश। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का सनसेट स्काई लाइन शेड का ब्लश। काफ़ी नेचुरल शेड, पिंकिश थोड़ा सा ब्लश है ये और काफ़ी अच्छे से पिक हो जाता है ब्रश पे ईजिली। सो मैं यहाँ पे ब्लश का ब्रश यूज़ कर रही हूँ और ये फिक्स प्लस के ब्रशेज़ हैं। ब्रश काफ़ी अच्छे हैं, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। मैं इन ब्रशेज़ के लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो मैं यहाँ अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ ब्लश को ताकि वो नेचुरल फिनिश दे आपके फेस पे, बहुत हैवी ना लगे, बहुत फेक ना लगे। अब मैं कर रही हूँ हाईलाइटिंग। सो मैं वाइट कलर से हाईलाइटिंग कर रही हूँ एंड हाईलाइटिंग से थोड़ा सा आपके फेस पे ग्लो आ जाता है, नेचुरल सा लगता है। अब मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ काजल। तो मैंने यहाँ पे ब्राउन कलर का काजल यूज़ किया है एंड इससे आपकी थोड़ी आईज़ स्पेशियस लगती हैं। अब मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे एन वाई बे रनवे की लिपस्टिक। इसका शेड है रिहर्सल लुक 18। काफ़ी बटरी सॉफ्ट है और हाइड्रेट करती है लिप्स को। सो, अब हमारा makeup है कंप्लीट। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। सो, अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को like कर दीजिएगा।